मैनपुरी के करहल कस्बे के मोहल्ला जाटवान की रहने वाली युवती की मतदान के दिन सुबह सुबह बोरे में लाश मिली। परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। परिजनों का कहना है कि बेटी को 18 नवंबर को बहन के घर कोटा जाना था, अगर वो चली जाती तो उसकी जान बच जाती। परिजनों ने बताया कि भाजपा को वोट देने की वजह से वो रुक गई। इस बीच सपा समर्थक युवकों ने उसके साथ दुष्कर्म कर हत्या कर दी। पोस्टमार्टम हाउस पर पहुँचे परिजनों ने कहा कि काश बेटी को चले जाने दिया होता तो उसकी जान बच जाती। युवती की एक बहन कोटा में रह रही है, उसके बेटे का जन्मदिन था। 18 नवंबर को युवती भी भांजे के जन्मदिन में जाने के लिए उत्साहित थी, लेकिन समाज के नेता ने कहा कि मतदान भी जरूरी है। इस पर युवती ने बहन के घर जाने से मना कर दिया और मतदान के लिए घर पर ही रुक गई थी। लेकिन उसे क्या पता था कि वोट देने के पहले ही उसकी सांसें छिन जाएँगी। करहल क्षेत्र में अनुसूचित जाति की युवती दुर्गा की हत्या घटना पर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने सपा पर निशाना साधा। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि समाजवादी पार्टी की बौखलाहट और हताशा उपचुनाव में साफ दिख रही है। करहल में दलित बेटी की निर्मम हत्या ने सपा के गुंडाराज और काले कारनामे को बेनकाब कर दिया है। फर्जी मतदान, बाहरी अराजक तत्वों की तैनाती और निर्वाचन आयोग पर बेबुनियाद आरोप सपा की लूटतंत्र की राजनीति का हिस्सा है। सपा सिर्फ गुंडों, माफियाओं, दंगाइयों और हत्यारों की फौज है। उत्तर प्रदेश की जनता ने इस कुशासन को हमेशा नकारा है। अब लूटतंत्र नहीं, लोकतंत्र की जीत होगी। आपको बता दें कि मैनपुरी के करहल में बुधवार को उस वक्त सनसनी फैल गई थी जब करहल के कस्बा के रहने वाली एक युवती की लाश बोरे में बंद कर नगला अंती के पास से मिला था। सूचना पर पहुँची पुलिस ने मृतका की शिनाख्त की। सूचना पर परिवार के लोग भी आए। परिजनों का आरोप था कि बेटी भाजपा को वोट देना चाहती थी, उसे रोकने के लिए अपहरण कर हत्या कर दी गई। करहल विधानसभा उपचुनाव को लेकर बुधवार की सुबह कस्बा पुलिस जहां चुनावी ड्यूटी में व्यस्त थी, इसी बीच प्रभारी निरीक्षक ललित भाटी को सूचना मिली कि नगला अंती के पास एक बोरे में किसी युवती का शव पड़ा हुआ है। सूचना मिलते ही वहां मौके पर पुलिस पहुँची। मामले की जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक मैनपुरी विनोद कुमार ने बताया था कि करहल से एक युवती गुमशुदा हुई थी, जिसका शव सुबह बरामद हुआ। युवती के पिता के द्वारा दो लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया गया है। सुनिए पुलिस अधीक्षक ने क्या बताया।
देखिए, कल रात को एक तेईस वर्षीय युवती कस्बा करहल से गायब हो जाने के संबंध में पुलिस को सूचना प्राप्त हुई थी, जिसमें पुलिस तत्काल सक्रिय हुई। आज सुबह उसकी डेड बॉडी मिली है। इसमें उनके पिता के द्वारा, मृतका के पिता के द्वारा दो लोगों के खिलाफ अभियोग पंजीकृत कराया गया है। इसमें एक प्रशांत यादव है और दूसरा मोहन कठेरिया है, जिनको दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। उनके माता-पिता द्वारा ये बयान दिया गया है कि भाजपा को वोट देने से रोकने के कारण उसकी लड़की की हत्या की गई है, जिसमें विवेचना में शामिल करके अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।
दो बजे के टाइम पे घर पे थी। ये लोग बाजार के बहाने से अपनी बाइक पे बैठा के ले गए। ले गए उसके बाद हम लोगों ने एक घंटे बाद फ़ोन लगाया, फ़ोन स्विच ऑफ, फ़ोन नहीं लग रहा है। उसी टाइम से वो गायब हो चुकी थी। फ़ोन लगाया नहीं मिली। उसके बाद हम लोगों ने ढूंढा डकेरी करी, उसके बाद भी कोई पता नहीं चला। फिर पुलिस से पुलिस का फ़ोन ऑन किया, पुलिस को बुलाया, पुलिस ने पुलिस ने संग नहीं दिया हम लोगों का। वो वो आई ही नहीं, मना कर दिया पुलिस ने साहब। ठीक है, पचास बार कॉल किया तब भी नहीं आई। पूरी रात हम लोगों ने ढूंढाई की, कोई पता नहीं, कोई पता नहीं। फिर उसके बाद फिर जो लड़का जो पकड़े गए हैं, तो इसके वहाँ हमारे जो घर से हैं वो वहाँ उसके घर पे गए थे, शक हो रहा था ना, तो उसके घर पे गए थे, तो वहाँ हमारी नंदी की चप्पलें डरी हुई मिली। तो इनने बोला ये तो दुर्गा की चप्पल है, तो वो यहाँ पे चले आए। तो यहाँ वो नेताजी है ना, उनसे बोला कि भैया वहाँ पे उनकी चप्पल डरी है। तो उनसे वो फिर वो बोले अपने वाइफ से फ़ोन करके कह रहे हैं कि हम वो चप्पल वो लड़की की है, वो प्लॉट में उठा के फेंक दो चप्पल। हाँ, तो पीछे से मेरे ससुर जी आ गए, तो वो कान से फ़ोन लगाए थे, उसका फ़ोन अध पर ही छीड़ लिया। तो उसकी रिकॉर्डिंग थोड़ी बहुत सबूत मिल गया, इसी वजह से वो पकड़ गया कि इसने ये सब कुछ किया है, इसी जे ले गया, इसी ने जो कुछ किया सब वो उसी ने किया। ए, एक प्रशांत यादव है और मो, मोहन कटेरिया। हाँ, वोट के पीछे भी हुई। उनने ये बोला कि हम फूल में वो देंगे, कमल में मोहर लगाएंगे। तो वो प्रशांत बोला तू मुर्गिया अगर तू कमल में मोहर लगाएगी तो हम दुर्गिया को मुर्गिया बना के फेंक देंगे, तुझे मार के रख देंगे। तो उनने बोला कि तू साइकिल में मोहर लगाएगी। उनने बोला तो तेरी ये शान है तो तू साइकिल में मोहर नहीं लगा पाएगी।
Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।